दोस्तों ओम नमः शिवाय। दोस्तों यदि आप डेली का राशिफल देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें। यहाँ आपको डेली का राशिफल मिलेगा, साथ ही शुभ अंक, भाग्यशाली रंग और साथ में उपाय आपको जानने को मिलेंगे। आज की इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं 7 फरवरी 2024 के धनु राशिफल के बारे में। सबसे पहले जानेंगे आज का पंचांग कैसा होगा। 7 फरवरी 2024 माघ माह का कृष्ण पक्ष का बुधवार का दिन होगा। द्वादशी तिथि दोपहर दो बजकर दो मिनट तक रहेगी। इसके बाद त्रयोदशी तिथि शुरू हो जाएगी। पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र सुबह चार बजकर सैंतीस मिनट तक होगा, फिर उत्तराषाढ़ा नक्षत्र शुरू हो जाएगा। वज्र योग सुबह दो बजकर बावन मिनट तक होगा। इसके बाद सिद्धि योग शुरू हो जाएगा। सूर्यदेव मकर राशि में विराजमान होंगे, यानी आपके धन भाव में, द्वितीय भाव में। यहां से अष्टम भाव पर दृष्टि डालेंगे। चंद्रदेव आपकी ही राशि में विराजमान होंगे, यानी धनु राशि में, लग्न भाव में, और सप्तम भाव पर दृष्टि डालेंगे। राहु काल का समय दोपहर बारह बजकर चालीस मिनट से दोपहर दो बजकर चार मिनट तक होगा और अभिजीत मुहूर्त कोई नहीं होगा। दोस्तों हिंदू धर्म में प्रदोष व्रत का बहुत महत्व होता है। प्रत्येक पक्ष की त्रयोदशी तिथि को प्रदोष व्रत रखा जाता है। इस व्रत में भगवान शिव की पूरे विधि विधान से आराधना की जाती है और इस महीने का पहला प्रदोष व्रत 7 फरवरी 2024 को है। 7 फरवरी को बुधवार का दिन होने की वजह से इसे बुध प्रदोष व्रत कहा जाएगा। प्रदोष व्रत की पूजा प्रदोष काल में ही की जाती है। सूर्यास्त के बाद और रात्रि के आने से पहले का समय प्रदोष काल कहलाता है। इस दिन शिवलिंग पर कुछ खास चीजें अर्पित करने से भोलेनाथ बहुत जल्द प्रसन्न होते हैं। प्रदोष व्रत के दिन संध्या काल में शिवलिंग पर घी, शहद, दूध, दही, गंगाजल अर्पित करें। इस दिन भगवान शिव को घी, शक्कर, गेहूं के आटे से बना भोग अर्पित करना बहुत शुभ माना जाता है और शिवलिंग पर ये चीजें चढ़ाने से भोलेनाथ प्रसन्न होकर अच्छी सेहत का वरदान देते हैं। इसके साथ साथ शिवलिंग पर धतूरा, आक, चंदन, अक्षत, बेलपत्र जरूर चढ़ाएं। इससे महादेव प्रसन्न होकर भक्तों की सारी मनोकामनाएं पूर्ण करते हैं और आर्थिक स्थिति को मजबूत करते हैं। केसर अर्पित करना बहुत शुभ माना जाता है। इससे जीवन में सुख शांति आती है, समृद्धि में भी वृद्धि होती है और दरिद्रता दूर होती है। तो ऐसे में यह समय आपके लिए काफी अच्छा साबित होगा। भगवान शिव के साथ साथ मां पार्वती की भी पूजा करें। इससे आपकी सेहत अच्छी होगी, सभी मनोकामनाएं पूर्ण होंगी और भगवान भोलेनाथ की कृपा से जिन लोगों की शादी में, विवाह में कोई व्यवधान आ रहा है तो वह व्यवधान दूर होगा, शादी में आने वाली दिक्कतें दूर होंगी।
और घर में सुख समृद्धि में बढ़ोतरी होगी। चंद्रमा की स्थिति धनु राशि में है तो आप में से कुछ लोग अपने जीवन में सकारात्मक परिवर्तन करने के लिए मजबूर महसूस कर सकते हैं। आपके यह मूड खुशनुमा हो सकता है, जिससे आप अपने लक्ष्यों तक पहुंचने के लिए अलग-अलग तरीकों पर विचार करेंगे। हालांकि भविष्य को लेकर ज्यादा उत्साहित होने से बचें। इस बात के पुख्ता संकेत हैं कि लंबे समय से चला आ रहा रिश्ता व्यवसायिक सहयोग में बदल जाएगा, जिससे आपको अविश्वसनीय रूप से खुशी मिलेगी। आज का शुभ समय सुबह 9 बजे से 10 बजे के बीच का होगा। इसमें आप अपने महत्वपूर्ण कार्यों को कर सकते हैं। आज का शुभ रंग गुलाबी होगा और शुभ अंक 4 होगा। लंबी परेशानी के बाद आज आप अपने करियर के बारे में कोई महत्वपूर्ण निर्णय ले सकेंगे। बच्चे के जन्म के बाद भी आपको इसी जगह पर काम करना चाहिए या कहीं और जाना चाहिए। पूरी तरह से सोचने समझने के बाद आपने जो भी निर्णय लिया है वो एकदम सही है। आपकी आर्थिक स्थिति में भी अच्छा सुधार देखने को मिलेगा। बहुत हद तक संभावना है कि ऑफिस में आपको कोई महत्वपूर्ण जिम्मेदारी मिले। इससे आपको आर्थिक लाभ भी प्राप्त होगा और यही नहीं, इससे आपकी तनख्वाह में भी अच्छी बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। यह सब कुछ होगा, लेकिन तब जब आप अपने काम में खरे उतरेंगे और दी गई जिम्मेदारियों को समय से पहले पूरा करेंगे। इससे आपके उच्च अधिकारी आपसे प्रसन्न होंगे, आपके सहकर्मी भी आपकी सपोर्ट करेंगे, सहयोग करेंगे। इस दौरान परिवार की ओर से भी कोई सुखद समाचार आपको मिलेगा, जिससे आपका दिन खुशियों से भरा रहेगा। उच्च अधिकारी की तरफ से भी कोई सुसमाचार की प्राप्ति हो सकती है। परिवार के साथ किसी पार्टी में सम्मिलित होने का मौका मिलेगा, जहां आपकी मुलाकात किसी अच्छे व्यक्ति से होगी, जिसकी मदद से आप अपने रुके हुए कार्यों को पूरा करने में सफल होंगे और आपकी आर्थिक स्थिति में भी सुधार देखने को मिलेगा। स्वास्थ्य के प्रति सजगता बढ़ाएं। किसी अच्छे डॉक्टर से परामर्श लें तो आपके लिए ज्यादा अच्छा होगा। विरोधी सक्रिय रहेंगे। बड़ों के साथ आप कुछ समय व्यतीत करें, जिससे आपको काफी सारी चीजें सीखने को मिलेंगी। धन आगमन के संकेत हैं। अगर आपने पहले कोई निवेश किया हुआ था तो आज आपको उसका फायदा होगा। नौकरी कर रहे लोग आज अपने कार्यों को करने में सफल होंगे। व्यस्त दिनचर्या में से आज आप अपने लिए कुछ समय निकालेंगे, जिसमें आप अपने पसंदीदा कार्यों को करना पसंद करेंगे। जीवन साथी के साथ आज आप संतान के भविष्य को लेकर बातचीत करते हुए नजर आएंगे। भाई के विवाह में आ रही अड़चनें समाप्त होंगी। अचानक से आपकी मुलाकात आपके पुराने मित्र से होगी, जिससे मिलकर आपको अपनी पुरानी यादें ताजा होंगी। मित्र के साथ आप अपने दुख सुख बांटते हुए नजर आएंगे। इस दौरान किसी भी कार्य को जल्दबाजी से करना आपके लिए नुकसानदायक साबित हो सकता है। जल्दबाजी में कोई फैसला ना लें।
किसी के सुझाए गए निवेश में अच्छी तरह से जांच पड़ताल कर लें, तभी निवेश करें। इस दौरान मकान, संपत्ति और वाहन की दिशा में किया गया प्रयास सफल होगा। कारोबार को बढ़ाने के लिए नई योजनाएं दिमाग में आएंगी। नौकरी पेशेवर के जातक काम में लापरवाही करने से बचें। ऑफिस में अपने से सीनियर का सहयोग पाने का प्रयास करें। दाम्पत्य जीवन में सुखद स्थिति बनेगी। राजनीतिक क्षेत्र में सफलता प्राप्त होगी। सांसारिक सुख भोग के साधनों में भी वृद्धि होगी। संतान के प्रति दायित्व पूर्ति भी होगी। रोजमर्रा के घरेलू कार्यों को निपटाने का आज सुनहरा मौका है। शाम का समय दोस्तों के साथ बिताना आपके लिए काफी सुखद होगा। अगर आप बहुत ज्यादा तनाव महसूस कर रहे हैं तो बच्चों के साथ अधिक समय बिताएं। उनके प्यार भरे बातों का और मासूम मुस्कुराहट आपकी सभी परेशानियों को खत्म कर देंगे। आर्थिक जीवन में खुशहाली रहेगी। इसके साथ ही आप कर्ज से भी आज मुक्त हो सकते हैं। बच्चे भविष्य की योजनाएं बनाने की अपेक्षा घर के बाहर ज्यादा समय बिताकर आपको निराश कर सकते हैं। व्यक्तिगत मार्गदर्शन आपके रिश्ते में सुधार लाएगा। लेखक और मीडियाकर्मी बड़ी ख्याति प्राप्त कर सकते हैं। आपका व्यक्तित्व ऐसा है कि ज्यादा लोगों से मिलकर आप परेशान हो जाते हैं और फिर अपने लिए वक्त निकालने की कोशिश करने लग जाते हैं। इस लिहाज से आज का दिन आपके लिए बहुत उम्दा रहने वाला है। आज आपको अपने लिए पर्याप्त समय मिलेगा। आप अपने जीवन साथी के प्यार की मदद से जिंदगी की मुश्किलों का आसानी से सामना कर सकते हैं। तो ऐसे में आप जो लोग प्रेम संबंध से जुड़े हुए हैं उनके लिए भी समय काफी शानदार साबित होगा। आपसी रिश्ते में बंधने का मौका मिलेगा। आपसी रिश्ते अच्छे होंगे। धन संपत्ति में अच्छी बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। व्यवसाय भी ऊंचाइयों पर होगा। आर्थिक स्थिति मजबूत होगी। पारिवारिक जिम्मेदारियां आपको मिलेंगी जिन्हें पूरा करने में आप सफल होंगे। आपसी रिश्ते अच्छे होंगे और वैवाहिक जीवन भी सुखद होगा। तो दोस्तों, ऐसी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें। चैनल को लाइक, शेयर।